Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम कपड़े की जो लंबाई कम है तो किस तरह से लेडीज पैंट बना सकते हैं, तो आप हमारी वीडियो का अंत तक ज़रूर देखें। तो यहाँ पर हमने कपड़ा लिया है, तो इसकी जो लंबाई है वो कम है, तो किस तरह से लेडीज पैंट बनाएंगे। तो यहाँ पर हम पहले लंबाई नाप लेते हैं। तो लंबाई देखिए यहाँ पर हमारी चौंतीस इंच है, तो एक इंच का यहाँ पर हमें मार्जिन लेना है। तो कपड़े की जो लंबाई है वो पैंतीस इंच होनी चाहिए। तो इसमें हम अलग से पट्टी लगाएंगे। और यहाँ पर हमारी जो इलास्टिक है इसकी जो लंबाई है वो एक इंच से थोड़ी सी ज़्यादा है, तो यहाँ पर हम इसकी लंबाई रखेंगे डेढ़ इंच, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर पैंट की लंबाई नापेंगे। तो डेढ़ इंच हमें ऊपर बढ़ा के यहाँ पर चौंतीस इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पर हमारा एक इंच का मार्जिन हो जाएगा। यहाँ पर हम कपड़े को थोड़ा सा और बढ़ा लेंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, दस इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से आसन की लंबाई नापेंगे। तो डेढ़ इंच हमें ऊपर बढ़ा के यहाँ पर आसन की लंबाई बारह इंच रखनी है। तो बारह इंच पर हम यहाँ पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर हमें दो इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से आसन की गोलाई करेंगे। यहाँ पर हमारी टोटल चौड़ाई बारह इंच आ रही है, तो बारह को आधा करेंगे तो छः इंच पर हमें निशान लगाना है। इस तरह से छः छः इंच पर हमें निशान को लगाना है, ठीक है। तो इस तरह से एक सीधी लाइन खींचेंगे। तो अब हम यहाँ पर पैंट की जो मोरी है उसकी चौड़ाई नापेंगे। तो चौड़ाई हम यहाँ पर छः इंच रखेंगे, तो छः इंच पर हमें निशान लगाना है। फिर हम यहाँ पर सेप पटरी से देखिए इस तरह से निशान लगाएंगे और इसको यहाँ पर इस तरह से घुमाकर दूसरी तरफ भी निशान को लगा लेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको भी निशान लगा देने हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने निशान को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर हमें यहाँ पर कटिंग कर लेना है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देख लें। इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से कम कपड़े में पैंट को बनाया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने आगे वाले पल्ले की कटिंग कर दी है। तो अब हम यहाँ पर फिर से कपड़े को लेंगे और इसको अच्छे से फोल्ड करेंगे और पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे।
तो यहाँ पर हमने कपड़े को बिछा लिया है। अब हम यहाँ पर आगे वाले पल्ले को लेंगे और देखिए इसको हमें इस तरह से रख लेना है। तो यहाँ पर हमने पल्ले को रख लिया है। आसन की तरफ हमें दो इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पर भी दो इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह से गुलाई में हमें आसन की साइड दो इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से आसन की गुलाई करेंगे। यहाँ पर हमें चौड़ाई की तरफ भी दो इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पर हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से दोनों निशान को मिला देंगे। साइड में हमें यहाँ पर सेम निशान लगाना है। तो यहाँ पर हमने दोनों पल्ले की कटिंग कर ली है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आसन की साइड आधा इंच पर इस तरह से निशान लगाएंगे और दूसरे वाले पल्ले पर भी हमें आसन की साइड इस तरह से निशान को लगाना है। तो इसी निशान के ऊपर हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर हमने सिलाई को लगा लिया है आगे वाले पल्ले पर और इसी तरीके से हमने पीछे वाले पल्ले पर भी सिलाई लगाई है। तो दोनों पल्ले की हमें सीधी साइड आमने सामने रखनी है, देखिए इस तरह से। फिर हम यहाँ पर पल्ले को बराबर करेंगे और यहाँ पर भी आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से निशान लगाना है नीचे तक। दूसरी तरफ भी हमें आधा इंच का मार्जिन छोड़ के निशान को लगा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने निशान लगा दिया है। तो इसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमने सिलाई को लगा लिया है। इसमें हमने दाब सिलाई लगाई है और सेम इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ भी सिलाई को लगा लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमने एक इंच का मार्जिन लिया था तो उतना फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। तो सेम इसी तरीके से हम दूसरे पल्ले पर भी फोल्ड करके इस तरह से सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने इस तरह से सिलाई को लगा लिया है। अब हम यहाँ पर पल्ले को बराबर करेंगे। देखिए इस तरह से हमें बराबर कर लेना है।
और यहाँ से यहाँ तक हमें सिलाई को लगा लेना है दोनों पौंचे में, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने इस तरह से सिलाई को लगा लिया है। इसमें हमने डबल सिलाई लगाई है। अब हम यहाँ पर ऊपर की साइड कमर पट्टी सिलेंगे। तो कपड़े को देखिए इस तरह से हमें फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर पट्टी की जो लंबाई है वो डेढ़ इंच है। तो, तो यहाँ पर हम दो इंच तक इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ से कटिंग करेंगे। इसी के बराबर हम यहाँ पर दूसरी पट्टी भी कटिंग करेंगे और यहाँ से इसको सिल लेंगे। तो हमने पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर पैंट को लेंगे और इसको उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर देखिए इस तरह से पट्टी को रखेंगे। तो पूरी गुलाई में हमें देखिए इस तरह से पट्टी को सिल लेना है। तो यहाँ पर हमने पट्टी को सिल लिया है। इसको हमें सीधी तरफ से डेढ़ इंच तक इसको फोल्ड करना है और फोल्ड करके दाब सिलाई लगाएंगे। तो पूरी पट्टी को हमें डेढ़ इंच तक फोल्ड करके सिलाई को लगाना है, ठीक है। तो पहले हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने इस तरह से दाब सिलाई लगा दी है पूरी गुलाई में। और यहाँ पर हमने थोड़ी सी सिलाई नहीं लगाई है, यहाँ से हम इलास्टिक डालेंगे। तो यहाँ पर हमने इलास्टिक ली है। पहले हम इसकी लंबाई नाप लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी इसकी लंबाई बाईस इंच है। तो पिन की मदद से हम इसको इसके अंदर डाल लेते हैं, ठीक है। जितनी आपकी कमर हो उससे आपको दो या तीन इंच कम करके ही इलास्टिक को लेना है, ठीक है। फिर हम यहाँ पर एक दूसरे के ऊपर रख के तरह से दो तीन बार हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर देखिए हमने एक बीच में भी सिलाई को लगा लिया है और इस तरह से जो हमारी पैंट है वो सिलकर तैयार हो गई है। देखिए आप लोग देख सकते हैं। साइड में हम इसमें बटन भी लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने बटन को भी लगा लिए हैं। जिस कलर का हमारा सूट है तो उसी कलर के हमने यहाँ पर बटन को लगाया है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैं मिलती अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.